नमस्कार, इंडिया न्यूज राजस्थान देख रहे हैं आप। मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। राजस्थान के बीकानेर में एक दलित युवती के साथ दरिंदगी का ऐसा मामला सामने आया जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। हम लोग अक्सर जिन पर अपनी सुरक्षा को लेकर भरोसा करते हैं, उसी खाकी वर्दी ने ये हैवानियत की है, तो जरा सोचिए कि क्या होगा। बीकानेर की एक दलित युवती के साथ दो पुलिसकर्मियों की तरफ से रेप कर हत्या करने का सनसनीखेज खुलासा हुआ है। घटना के बाद परिवार के लोग धरने पर बैठ गए। गैंग रेप केस में पुलिसकर्मियों की भूमिका संदिग्ध पाए जाने के बाद बीकानेर एसपी तेजस्विनी गौतम ने दोनों आरोपियों को सस्पेंड कर दिया है। वहीं दोनों पुलिसकर्मियों समेत तीन जनों के खिलाफ रेप और हत्या का मामला दर्ज किया गया है। पुलिस मामले की जांच करने में जुटी हुई है। ये सनसनीखेज वारदात खाजूवाला से सामने आई है। यहाँ मंगलवार को एक युवती का शव मिला। इस घटना के बाद क्षेत्र में सनसनी मच गई। वहीं मामले में युवती के पिता ने खाजूवाला पुलिस थाने के दो कांस्टेबल मनोज और भागीरथ के साथ एक दूसरे युवक पर रेप और हत्या का मामला दर्ज कराया है। इस मामले में परिजनों को ये संदेह है कि घटना में कुछ और लोग भी शामिल हो सकते हैं। उधर मामले की सूचना पर एसपी तेजस्विनी गौतम ने मौके पर पहुंचकर घटना का जायजा लिया। वहीं एफएसएल की टीम ने मौके से साक्ष्य जुटाए। परिजनों ने बताया कि युवती सुबह के समय एक कंप्यूटर सेंटर पर कोचिंग जाती थी। घटना के दिन भी वो घर से कोचिंग के लिए निकली, तभी पुलिसकर्मियों समेत कुछ लोगों ने मिलकर युवती के साथ रेप करने के बाद उसकी हत्या कर दी। इस दौरान युवती के पिता को उसकी बेटी के गंभीर घायल होने की सूचना मिली है। इस पर वो अस्पताल पहुंचा तो बेटी की मौत की खबर उन्हें मिली। मामले को लेकर परिजनों में गहरा आक्रोश में नजर आ रहा है। वहीं भाजपा नेता भी परिजनों से मिलने पहुंच गए हैं, जिसके बाद खाजूवाला पुलिस थाना के बाहर भाजपा नेता भी परिजनों के साथ धरने पर बैठ गए हैं। युवती के साथ रेप और हत्या के मामले में एसपी ने दोनों आरोपी कांस्टेबल मनोज को और भागीरथ को निलंबित भी कर दिया है, जबकि धरने पर बैठे परिजनों की ये मांग है कि दोनों पुलिसकर्मियों को निलंबित करने की जगह बर्खास्त किया जाए। इसके अलावा परिजनों की मांग है कि एक करोड़ रुपए का मुआवजा भी दिया जाए और परिवार के एक व्यक्ति को सरकारी नौकरी दी जाए। परिजनों ने पूरे मामले की जांच एसओजी के माध्यम से कराने की मांग उठाई है। वहीं पुलिस ने आरोपी दिनेश बिश्नोई, कांस्टेबल मनोज और भागीरथ पर गैंगरेप और हत्या के साथ एससी एसटी एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। मामले में एसपी तेजस्विनी गौतम ने बताया कि पुलिस को लड़की घायल अवस्था में मिली थी, जिसके प्राइवेट पार्ट्स पर चोट के निशान थे। अस्पताल में उसकी मौत हो गई। दोनों पुलिसकर्मियों के नाम आने पर उन्हें सस्पेंड कर मामले की जांच की जा रही है। इस खबर से जुड़ी और भी ताजा जानकारी आप सभी तक पहुंचाएंगे। बने रहिए इंडिया न्यूज राजस्थान के साथ। धन्यवाद।